जी देखिए, हम भी चुनाव लड़ेंगे, वो समय बताएगा। गठबंधन चुनाव के समय जब चुनाव की तारीख आएगी, गठबंधन में लड़ा जाएगा या नहीं, वो तो समय ही तय करेगा। उस समय दोनों पार्टियों की हाईकमान की सहमति बन पाती है या नहीं। जो देश के लिए अच्छे काम कर रहे हैं तो मोदी जी सरकार को ही हमारा समर्थन होगा।
है। तो लोगों ने बदलाव का मन बना लिया और निश्चित तौर पर 2024 में ये बदलाव होके रहेगा और हम 10 से 46 सीटों पे आएंगे।
राम राम, नमस्कार। हरियाणा तक देख रहे हैं आप और सोनिया मेरा नाम है। आ, julana में JJP की रैली हुई और एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि आ, मिशन dushyant 2024 का जो आगाज़ है वो इस रैली से हुआ है। JJP से जुड़े आ, कुछ पदाधिकारी इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करेंगे। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि dushyant Chautala को जिस तरह से बार बार रैलियों में सीएम बनाने की बात कही जाती है, आ, जिस तरह से किसान आंदोलन के दौरान या बाद में भी जिस तरह के आंदोलन हुए, वो जो नेगेटिव मार्किंग रही क्या वो लगातार कम होती जा रही है, इन तमाम मसलों पर हम बात करेंगे। आ, सर, जैसे मेरा पहला सवाल ही रहा कि जैसे किसान आंदोलन रहा, आ, dushyant Chautala BJP में साझेदार हो गए, तो वो जो नेगेटिव मार्किंग है क्या वो कम हुई है?
देखिए, लोग समझने लगे हैं, इसमें हमारा कोई हाथ नहीं, ना कोई हमारा सांसद था, ना ही हम किसान बिल लाए। ये तो जो हमारा तो यही कहना था केंद्र से भी इस समस्या को निपटाए और किसान की बात को माना जाए। बार बार dushyant जी केंद्रीय नेताओं से मिलकर यही आग्रह किया कि इस किसान की बात को मान लिया जाए। तो उसमें तो जो बिल लाए थे ना कोई हमारे सांसद के हस्ताक्षर हैं किसी के, बीजेपी लाई थी और बीजेपी ने वो वापस भी ले लिए, किसान की बात भी मान लिए और किसान को।
तो उस दौरान जो विरोध रहा, चाहे वो बीजेपी का भी रहा हो, चाहे वो JJP का भी रहा हो, अब वो नेगेटिव मार्किंग कम हुई है, आपको लग रहा है?
देखो, आप इतनी भारी संख्या में किसान ही तो थे, ये जो बैठे थे किसान ही आए थे। एक ऐसे ज़रूरी समय में जब उसको फसल बीजनी है, उसके खेत में पानी रुका हुआ है बारिश का, उसको काम को छोड़कर पहले dushyant जी को सुनने आए। ये किसान कभी भी अपने खेत के पानी के काम को छोड़कर नहीं आता, लेकिन आज उस काम को छोड़कर भी dushyant जी को सुनने आया। तो देखो किसानों में उनके प्रति कितना आज एक उनके प्रति स्नेह सम्मान है, उनको जो सुनने आए हैं। ये किसान भूमि है, किसानों की धरती है, यहाँ सारे किसान ही हैं।
अच्छा, सवाल ये भी कि बीजेपी जो है अपनी रैलियां कर रही है, अब जो है JJP ने भी शुरू कर दी है, तो क्या ये है कि अगर गठबंधन में चुनाव नहीं लड़ेगा तो हम अपने आप में ही सशक्त रहेंगे, मजबूत रहेंगे?
जी देखिए, हम भी चुनाव लड़ेंगे, वो समय बताएगा। गठबंधन चुनाव के समय जब चुनाव की तारीख आएगी, गठबंधन में लड़ा जाएगा या नहीं, वो तो समय ही तय करेगा। उस समय दोनों पार्टियों की हाईकमान की सहमति बन पाती है या नहीं। लेकिन हमने 10 की 10 लोकसभाओं में अपना प्रोग्राम रखा है, लोकसभा क्षेत्र की रैलियां रखी हैं और हमने एक गंभीरता से लिया है इसको एक अवसर के रूप में। जो एक ये लोकसभा का चुनाव होगा 2024 मिशन से पहले, इसमें एक हम होमवर्क करके एक अपना जो एक मान रही है हमारी पार्टी, इसमें हमने अपना एक शक्ति प्रदर्शन करना है। हमारा लक्ष्य तो 2024 मिशन dushyant Chautala है, लेकिन एक अवसर की तरह ये लोकसभा चुनाव आए हैं हमारे पास, इसमें हम एक्सरसाइज करके अपना जो संगठन है उसको खड़ा करके एक मजबूती से अपनी ताकत दिखाएंगे और जो समय के अनुकूल जैसा भी माहौल होगा, गठबंधन में चुनाव की स्थितियां बनती है तो गठबंधन में लड़ा जाएगा, अगर इसके विपरीत होती है तो फिर उस हालात में भी हम 10 की 10 सीटों पर लड़ने के लिए तैयार हैं।
आप जैसे जो JJP से जुड़े हुए हैं वो किस में खुश है, गठबंधन में या अकेले लड़ने में?
देखिए, आज मोदी जी देश के लिए अच्छे काम कर रहे हैं। अभी मोदी जी जो देश के लिए अच्छे काम कर रहे हैं तो मोदी जी सरकार को ही हमारा समर्थन होगा, पर अगर जो इस परिस्थिति में गठबंधन ना बढ़ना पाया तो हम, चुनाव तो लड़ना है, हमारी पार्टी है, चुनाव जरूर लड़ेगी, लेकिन देश हित में मोदी जी के साथ है हमारी पार्टी जी, और देश हित में चाहती है कि मोदी सरकार दोबारा आए।
बहुत शुक्रिया सर बातचीत के लिए। सर आपसे भी हम बातचीत करना चाहेंगे। अब एक सवाल अक्सर ये रहता है कि अब dushyant Chautala जब 10 सीटें उनको मिली तो वो बीजेपी को लगातार आलोचनाओं के घेरे में रखते रहे हैं। कुछ मैनिफेस्टो की बातें थी, उनमें इक्यावन सौ पेंशन जो सबसे बड़ा मसला रहा, वो भी पूरा नहीं हुआ। तो आपको लगता है कि क्या जनता दोबारा यकीन रख पाएगी या कर पाएगी?
आप देखिए, रैली को ख़त्म हुए आधा घंटा हो गया और अब भी आप युवा साथियों की भीड़ यहाँ पे देख सकती हो। तो लोगों ने बदलाव का मन बना लिया और निश्चित तौर पर 2024 में ये बदलाव होके रहेगा और हम 10 से 46 सीटों पे आएंगे।
अच्छा, 46 पे आ गए तो dushyant Chautala सीएम बन गए।
हाँ बिल्कुल, यहाँ जींद की धरती से लोग संकल्प लेके गए हैं और संकल्प ही एकमात्र ऐसा विकल्प है कि जिसका कोई विकल्प नहीं होता, और जिसका कोई विकल्प नहीं होता वहाँ पे जीत निश्चित नहीं सुनिश्चित हो जाती है। इसलिए यहाँ के लोगों ने संकल्प लेके 2024 मिशन dushyant शुरू कर दिया यहाँ से।
लेकिन हम ये भी माने कि जैसे विधानसभा चुनाव थे, अब लोकसभा चुनाव उनसे बिल्कुल हटके हैं। अब जहां पर हमने पिछली बार देखा कि मोदी का जो चेहरा रहा उसके सहारे भी 10 की 10 सीटें आ गई बीजेपी को, तो JJP के पास तो ऐसा कुछ भी नहीं है माने।
JJP के पास हमारे चौधरी देवीलाल जी की विचारधारा है, उनकी नीतियां हैं, उनके साथ चलने वाले लोग हैं। और अगर हम बात करें तो देखो, पार्टी की हवा होती है लेकिन व्यक्तिगत चेहरे पे भी चुनाव लड़ा जाता है। अगर मैं बात करूं अपनी खरखोदा विधानसभा की, तो मैं पूरे हरियाणा में सबसे कम वोटों से हारने वाला व्यक्ति हूं। 1233 वोटों से मैं खरखोदा से चुनाव हारा हूं। और जो लोग बोलते हैं कि 2019 में और 2014 में भी मैं थोड़ी वोटों से हारा था, निर्दलीय चुनाव लड़ा था 2014 का।
2019 में,
तो मैं ये कह सकता हूं कि अगर व्यक्ति किसी फील्ड में मेहनत करेगा, चाहे परिवार है, चाहे संगठन है, चाहे कोई पार्टी है, अगर आदमी मेहनत करेगा तो निश्चित रूप से उसका परिणाम निकल के आएगा।
तो देवीलाल जी के चेहरे पर भी कंपटीशन हो गया। उधर अब है चौटाला कह रहे हैं कि रूप दूसरा ताऊ का dushyant Chautala रहे और अब रूप दूसरा ताऊ का अब अभय चौटाला भी बनते जा रहे हो तो।
देखिए, जिनके पास तेईस परसेंट वोट थे, बीस विधायक थे, आज उनको किस हाशिए पे चले गए आपको पता है। और हमारी पार्टी उस समय पे सिर्फ दस महीने की पार्टी थी और हमने दस सीटें विधानसभा की जीतने का काम किया और अभी तो हमारे पास साढ़े तीन साल चले गए और डेढ़ साल का समय अभी और है और हमारा एक एक विधायक पाँच पाँच विधायकों के बराबर काम करने का प्रयास भी कर रहा है और आगे भी हम इसी प्रयास में लगे हुए हैं।
कंपटीशन फिर किन से है आपका माने भूपेंद्र हुड्डा से ही?
देखिए, कंपटीशन तो किसी से नहीं मानते, क्योंकि आज की भीड़ ने हकीकत दिखा दी कि जो जींद की धरती है यहाँ से बदलाव चाह रही है और इस पार्टी का, हमारी पार्टी का जो आगाज हुआ था जींद की पांडु पिंडारा की धरती से हुआ था और यहाँ के लोग अब की बार ये उप हटाकर पूरा सीएम dushyant जी को बनाने जा रहे हैं।
अच्छा, ये पहले JJP के जो वर्कर से मैं बात कर रही हूँ, सब कह रहे कि dushyant Chautala को हम सीएम बनते देखना चाहते हैं, तो फिर बीजेपी वाले या जो आप लोगों के विरोधी हैं वो और बड़ा मास्टर प्लान बना लेंगे।
देखिए, कोई भी पार्टी है, परिवार है, संगठन होता है, सब ये चाहते हैं कि हमारी मजबूती हो, तो बीजेपी वाले भी अपनी मजबूती के लिए प्रयास कर रहे हैं और हमारी JJP भी अपनी मजबूती के लिए प्रयास कर रही है, लेकिन वो तो जनता जनार्दन तय करती है कि कौन मजबूत है कौन कमज़ोर है।
तो इस गठन गठबंधन में तो हम मान लें कि ये एक सरकार के लिए जो है वो गठबंधन किया गया। ये अगर बीजेपी वर्करों की बात करें, JJP वर्करों की बात करें, तो कभी आपसी मतभेद मनभेद ऐसा कभी रहता है?
नहीं, कहीं किसी जगह पे होता है, घर में पांच आदमी हो तो उनका भी कहीं ना कहीं मतभेद मनभेद होता है, लेकिन जब चुनाव आते हैं तो वो सारी चीज़ें आपस में सुलझ जाती हैं और एक मंच पे भी सारे हमारे नेता इकट्ठे होंगे और अब भी इकट्ठे ही हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं, केवल वो छोटी मोटी चर्चा का विषय कहीं ना कहीं रहती है।
और जैसे आगे
जी, मैं jannayak janta party का कार्यकर्ता हूँ। मेरे बाप दादा भी देवीलाल के साथ थे और मेरी चौथी पीढ़ी चली हुई है नरेश चैलमन पर गाँव विरोध दल का। ये अपने भूपेंद्र मलिक जी हैं जो कि पूर्व विधायक, अब आगे इनको विधायक बना देंगे। मैं जननायक जनता, हाँ, jannayak janta party का पूरी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ।
यहाँ बड़ौदा से ही विधायक है
और मेरे तो दिल में dushyant भाई चौटाला जी बसे हुए हैं, छाती को मैं दाव के साथ चक्कू चीर कर भी दिखा सकता हूँ।
ना भाई, उसकी जरूरत को ना।
रही बात जहाँ भी कोई, हाँ, इतना जोश जज्बा है, आगे भी मैं अपने बच्चों को ये शिक्षा देता हूँ, भाई तेरे दादाजी गए, परदादा गए देवलाल परिवार में, आगे तुमने भी इस परिवार में dushyant Chautala जी के साथ रहना है। और जहाँ कोई गलती हो जाती है हमसे, पैर पकड़ता हूँ मैं इस तरह, पाप होता हूँ, ताऊ जी वोट देना, मेहनत जारी करेंगे। 2024 के अंदर भाई dushyant Chautala को सीएम लाकर कुर्सी पर बिठाएंगे चंडीगढ़। और
अच्छा, मेरा एक सवाल अक्सर होता है, जैसे आप जैसे जो वर्कर है, जो आप बता रहे हो कि तन मन धन से जो जुटे होते हैं पार्टी से, मतलब क्या आपका जो आर्थिक स्तर है वो ऊंचा उठता है, सामाजिक स्तर क्या ऊंचा उठता है, यानी एक आम वर्कर को क्या मिलता है?
तन मन धन आम वर्कर को जो सम्मान भाई dushyant Chautala जी देते हैं ना, कहीं कोई पार्टी का हमने कार्यकर्ता को ये नहीं सुना।
इसके अलावा जैसे रोटी, कपड़ा, मकान, रोजगार, एक वर्कर को क्या मिलता है उससे?
एक वर्कर को ये मिलता है कि उसका जो पार्टी का नेता होता है, अगर चांद पर जाए उसको दिल में खुशी होती है।
वो तो चले गए चांद पे, वर्कर दर तो धरती पर रह गया ना।
वर्कर धरती पर नहीं रहा, जब वो सीएम सरकार बनेगी, सीएम बनेगा तो सब में खुशहाली लाएगा, वो छत्तीस बिरादरी में खुशहाली लाएगा।
अगर सरकार आएगी तो तभी तो वर्कर के काम होंगे।
सरकार पूरी आओ ना,
सर छोटू राम जी एक कहा करते थे एक बात कि कमेरे और किसान वर्ग का एक पैर उसकी ज़मीन पर होना चाहिए और दूसरा पैर उसका राज में होना चाहिए। तो उनका पैर दूसरा राज में होगा तो इनके काम भी होंगे और भाई सब खुश भी होंगे।
और अब काम करके दिखाए हैं भाई dushyant Chautala ने, deputy cm होते हुए एक एमपी बने थे इस अरसे, जबकि दिल्ली ट्रैक्टर लेकर गए थे ये, जब भी ट्रैक्टर किसानों के लिए ट्रैक्टर ले जाकर दिल्ली में खड़ा कर दिया था और दस सीट लेकर deputy cm बन चुके। अब किसानों के लिए छत्तीस कौम के लिए काम करे। गुड़गांव के अंदर, खरखौदा के अंदर कौन ये थे चेयरमैन, इनके गांव में वहाँ खरखौदा के अंदर एमटी लगा दी मारुति उद्योग, जो कि पूरा वर्ल्ड के अंदर पहला नंबर पर है। क्या आज प्लस टू पास करके बच्चे ट्रेनिंग लेते हैं एयरपोर्ट एरोप्लेन की, जहाँ चार सेंटर, चार भिवानी में खुला हुआ है ट्रेनिंग सेंटर
कहाँ कहाँ लेते हैं, कहाँ लेते हैं, किसका?
जहाज उड़ाने का पायलट के लिए, पायलट के लिए।
पायलट के लिए इंटरव्यू प्रश्न दिया जाएगा। अभी अभी आप जो पहले पहले कह रहे थे ना, उसका जवाब मैं दे रहा हूँ आपको कि कार्यकर्ता क्या होता है। कार्यकर्ता का जो हमारी सरकार पूर्ण सरकार होगी, अब तो सिर्फ क्या है कि दस विधायक है, दस का दम दिखाने की बात थी, या तो सरकार में हिस्सेदारी करने का काम था यूँ। जब पूर्ण सरकार dushyant Chautala जी आएगी, मुख्यमंत्री बनेंगे, सरकार के युवाओं के काम में, युवाओं के चेहरे लाली भी आएगी, विकास भी होगा, विकास की गंगा भी बहेगी हरियाणा में, हमारा ये कहना है। ठीक है, jannayak janta party सिर्फ तो दिल लगे उसूलों पर चलने वाली पार्टी है और धरातल से जुड़ी हुई पार्टी ये है कि आज देख लो, आज सब कोई कांग्रेस है, जितने भी पार्टी बनी है उनको सिर्फ और सिर्फ dushyant Chautala से डर लगता है।
और मेहनत जारी है हमारी तो।
एक पैंतीस साल का लड़का आज उनको जो आठ बार के विधायक हैं, पाँच बार के विधायक हैं, दस साल के मुख्यमंत्री हैं, आज उनको एक चुनौती दे रहा है कि उनका मेरे से सीखो कम, तुमने कुछ नहीं सिखाना आया। आज उनको विधानसभा के कार्यशैली को काम सिखाने का dushyant Chautala जी
JJP वर्कर जो है इनेलो के बारे में क्या सोचते हैं?
पहले इन्होंने यही तो थी। अब इन लोग आप देखो, अब एक परिवार दो भाई होते हैं, वो अलग हो जाते हैं तो अपना घर बसाते हैं, एक अच्छा घर बना लेता है, एक पुराना घर बना जाता है। अब ये तुमने अपना नया घर बसाया है। हमारे पार्टी मुखिया कहते हैं कि हमने झंडा, जो झंडा भी, डंडा भी, फंड भी, विधायक भी, तेरह परसेंट वोट भी उनको दिया था। अब एक विधायक रह गया और डेढ़ परसेंट वोट रह गई। अब हमारे पास तो अभी वही बात है, उन्नीस परसेंट वोट आई थी और अब की बार पचास के परसेंट वोट आएंगे लेंगे हम।
आप कह रहे थे कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी में तो दो ही स्कूटर की सवारी रहेगी बजाज चेतक पर, दीपेंद्र और हुड्डा दो ही हैं बाबू बेटा, इनसे तीसरा इनके साथ नहीं है कोई भी। और कांग बाप बेटे की जैसे कुलदीप बिश्नोई थे ना, माँ बेटा रह गए थे, इसी तरह दीपेंद्र हुड्डा और मैं कहता हूँ भूपेंद्र हुड्डा 2024 के चुनाव में दो ही स्कूटर पर घूमेंगे, तीसरा आदमी इनको नहीं मिलेगा। हमारी पार्टी मजबूत होती जा रही है, हम कार्यकर्ता ऐसे हैं, ये तो आप रिकॉर्ड उठा कर दे सकते हो। jannayak janta party का देवीलाल के साथ सहयोग चलने वाले छोटे बड़े, वो इतना मजबूती के साथ कार्यकर्ता है, एक कार्यकर्ता दूसरी पार्टियों के लिए सौ के बराबर होता है।
शुक्रिया बातचीत के लिए। तो ये JJP जो वर्कर हैं उनकी आपने बातचीत सुनी। आ, हम ये कह सकते हैं कि ये जो सोनीपत लोकसभा क्षेत्र में जो JJP की पहली रैली हुई है, आ, मिशन dushyant 2024 का आगाज़ यहाँ से हुआ है। तो हम ये कह सकते हैं कि अब चुनावी प्लान पर JJP फिलहाल जुट चुकी है। मैं सोनिया सतानीता, कैमरा पर्सन सिद्धार्थ के साथ, julana हरियाणा तक।